अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। सुबह का समय हो गया, यहाँ पर उठ गए हैं। आज का ब्लॉगिंग में हम क्या क्या करेंगे आप लोग के पास शेयर करेंगे। अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम ब्लॉगिंग चैनल में kitchen tips लेके आए हैं। बहुत ही काम आने वाला है किचन का और बहुत ही किचन का पैसा बचत होने वाला है। समय और पैसा आपका दोनों बचेगा। अगर इस तरह कीजिएगा तो आपका बहुत ही समय बचेगा किचन का। यहाँ पर हम पहला टिप्स दिखा रहे हैं चना लेकर के। अक्सर क्या होता है गर्मी का सीज़न में अंकुरित सबका पसंद आता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद वाला चीज़ है। अब देखिए यहाँ पर हम अंकुरित कैसे हम बनाएंगे। रहे चाहे बड़े रहे सबका पसंद रहता है अंकुरित। इसमें बहुत ही फ़ायदे वाला चीज़ है, इसीलिए बच्चे को भी खिलाना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर हम एक कॉटन का हम रुमाल लिए हैं। अब यहाँ पर हम अच्छी तरह से पानी में भिंगा लेंगे और हल्का हल्का यहाँ पर हम निचोड़ेंगे, ज़्यादा हम पानी को नहीं निचोड़ेंगे। देखिए इस तरह करके हम हल्का सा दबाएंगे, सब पानी हम निचोड़ के नहीं निकालेंगे, हल्का सा ही रहेगा पानी। और बहुत ही अच्छी तरह से अंकुरित बन करके आपका तैयार हो जाएगा। गर्मी के सीज़न में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी बन करके तैयार हो जाता है। ठंडा का मौसम में थोड़ा समय लगता है, इसीलिए यहाँ पर हम एक छोटा सा टिप्स बना करके हम आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं। ज़रूर आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लोग जो लाइक करते कमेंट करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है, लगता है मेरे साथ एक परिवार जुड़ गया उसी तरह। अब देखिए यहाँ पर हम वो प्लेट के ऊपर हम रुमाल बिछा लिए हैं। अब यहाँ पर हम चना जो लिए हैं, चना को हम यहाँ पर हम डाल देंगे रुमाल के ऊपर में। हमको जितना बनाने का है उतना ही हम बनाएंगे। यहाँ पर हम सब चना को नहीं बनाएंगे, थोड़ा सा हम बचा के रख लेंगे। अंकुरित बनाना है तो इस तरह कीजिएगा, आपका बहुत ही जल्दी अंकुरित बन करके तैयार हो जाएगा। ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा, बहुत ही जल्दी बन करके तैयार हो जाएगा। और गर्मी का सीज़न में बहुत ही जल्दी बनता है अंकुरित। अब यहाँ पर हम रुमाल को ढक देंगे। जैसे लगेगा पानी थोड़ा सा सूख गया है रुमाल, तो इस तरह करके पानी छिड़का देना है। पानी छिड़काने से आपका रुमाल भीगा रहेगा, जितना अच्छी तरह से भीगा रहेगा उतना ही जल्दी अंकुरित आएगा आपका चना में। और बहुत ही टेस्टी भी लगता है खाने में और बहुत ही सेहत के लिए अच्छा है। सवेरे उठ करके बच्चे लोग को भी दीजिए और बड़े को भी दीजिए, ये बहुत ही फ़ायदेमंद वाला चीज़ है। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखिए यहाँ पर हम पानी दे करके हम दिखा रहे हैं, इस तरह करके पानी हल्का हल्का भिगा देना है। छोटा सा टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरे दोस्तों। अब यहाँ पर हम अगले टिप्स के लिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम एक कटोरा लिए हैं, यहाँ पर हम सूखा आटा लेंगे दो चम्मच। यहाँ पर हम क्या बनाएंगे दिखाते हैं आप लोगों को। देखिए यहाँ पर हम दो चम्मच लेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे, जितना हमको ज़रूरत है उतना ही हम लेंगे। यहाँ पर हम चूहा भागने का दवा बना रहे हैं। बहुत ही आसानी से चूहा घर से बाहर चला जाएगा, आपका चूहा घर में एक वो नहीं रहेगा।
अक्सर क्या होता है, हम लोग मार्केट से ख़रीद के लाते हैं चूहा मारने वाला दवा और दे देते हैं, लेकिन घर में ही मरता है तो बहुत ही गंध भी आता है, वो बहुत ही ख़राब लगता है। तो इस तरह करके दीजिएगा तो एक भी चूहा आपका घर में नहीं रहेगा। अब यहाँ पर हम लाल मिर्चा तीखा वाला पाउडर हम डालेंगे। तीखा रहने से अच्छा लगेगा, ज़्यादा जल्दी चूहा भाग जाएगा। यहाँ पर हम सूखा वाला लाल मिर्चा का पाउडर हम डाले हैं। अब यहाँ पर अच्छी तरह से हम आटा और लाल मिर्चा को अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप चाहे तो बेसन भी दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम आटा से ही बना रहे हैं। जो मेरा पास अवेलेबल था वही हम आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं। ज़रूर वाला टिप्स आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब यहाँ पर हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जितना अच्छी तरह से मिक्स करेंगे उतना ही आपका चूहा बहुत ही आसानी से घर से बाहर चला जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। जैसे यहाँ पर हम पकौड़ा वगैरह बनाते हैं उसी तरह घोल बनाना है। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से घोल लेंगे। ज़्यादा एक ही बार पानी नहीं देना है, थोड़ा थोड़ा करके देना है, तब जाके आपका अंदाज़ मिलेगा। और नहीं तो एक ही बार दे दीजिएगा तो ज़्यादा पतला हो जाएगा और ज़्यादा पतला हो जाएगा तो अच्छा नहीं बनेगा। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से जैसे गांठ गुठली इसमें रहना नहीं चाहिए, एकदम बेटर जिस तरह हम लोग घोलते हैं उसी तरह हम यहाँ पर घोल करके तैयार कर लिए हैं। देखिए पर हम घोल बना करके हम तैयार कर लिए हैं। अब यहाँ पर क्या डालेंगे दिखाते हैं। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग को पता चलेगा यहाँ पर हम क्या क्या चीज़ डालेंगे। यहाँ पर हम थोड़ा सा शैम्पू भी डालेंगे। शैम्पू का जो गंध है वो चूहा का बिल्कुल पसंद नहीं आता है, पर हम पूरा शैम्पू हम नहीं डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे और अच्छी तरह से यहाँ पर हम मिला लेंगे। शैम्पू और आटा और मिर्चा अच्छी तरह से यहाँ पर हम मिक्स कर लेंगे। आगे हम और एक चीज़ हम डालेंगे, वो बहुत ही कारगर वाला चीज़ है, वो एक भी चूहा आपका नहीं रहेगा। यहाँ पर हम अच्छी तरह से घोल लिए हैं। वीडियो में बना रहेगा तब जाके पता चलेगा यहाँ पर हम क्या क्या चीज़ हम डालेंगे, तब जाके चूहा आपका घर से बाहर चला जाएगा। और नहीं तो आप लोग स्किप कीजिएगा तो पता भी नहीं चलेगा, फिर बोलिएगा से आप ये वाला नहीं डालें, ये वाला नहीं डाले हैं। ध्यान से देखने से ही आप लोग का पता चलेगा यहाँ पर हम क्या क्या चीज़ दे रहे हैं और कैसे चूहा घर से बाहर चला जाता है। यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से हम घोल लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर हम एक कपड़ा लेंगे, देखिए कॉटन का कपड़ा लेंगे, टेरी कॉटन का कपड़ा नहीं लेना है, कॉटन का ही लेना है। ये बहुत ही काम करेगा चूहा के लिए। अब देखिए इतना छोटा हम कपड़ा लिए हैं। यहाँ पर हम बेडशीट जो टुकड़ा है उसी को हम लिए हैं, आप चाहे तो दूसरा भी कपड़ा ले सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम कपड़ा को भिंगाना नहीं, सूखा रखना है। अब यहाँ पर हम पूरे कपड़े में थोड़ा सा इस तरह करके डुबा करके यहाँ पर बरस को हम चारों तरफ अच्छी तरह से हम कपड़ा में मिला लेंगे। बहुत ही आसानी से चूहा घर से बाहर भी चला जाएगा और आपका एक पैसा खर्च नहीं होगा और मेहनत भी ज़्यादा नहीं लगेगा। एक भी चूहा नहीं रहेगा। अगर चूहा रहेगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
एक भी चूहा आपका घर में नहीं रहे। ये वाला पहले हम घर में आजमाएँ, फिर हम आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं। ज़रूर ये वाला टिप्स आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। गर्मी का सीज़न में क्या होता है, खिड़की दरवाज़ा हमेशा खुला रहता है तो इधर उधर से चूहा अंदर आइए जाता है, लेकिन ऐसे बना के दीजिएगा ना तो एक भी चूहा आपका किचन में भी नहीं घुसेगा और नहीं स्टोर रूम में घुसेगा। अब यहाँ पर हम लेंगे कपूर। कपूर यहाँ पर हम दो को लेंगे और यहाँ पर कूट लेंगे। कूट के लेने से आपका अच्छी तरह से पर हम कपूर को कूट के हम डालेंगे। कूट के डालने से एकदम पाउडर जैसा बन जाएगा। इसमें बहुत ही ज़्यादा काम करेगा। चूहा एक भी घर में नहीं रहेगा और नहीं आपका चूहा कहीं नज़र आएगा। अगर cockroach भी रहेगा ना तो वो भी आपका भाग जाएगा, बहुत ही आसानी से भाग जाएगा। अब यहाँ पर हम पूरे कपड़ा में हम छिड़का लेंगे। देखिए इस तरह करके छिड़क के लेना है। गंध है बिल्कुल चूहे का पसंद नहीं आता है, इसीलिए यहाँ पर कपूर देना एकदम ज़रूरी है, तब जाके आपका चूहा घर से बाहर चला जाएगा, एक भी चूहा नहीं रहेगा। आप कितना खिड़की दरवाज़ा खुला रखिएगा तो एक भी चूहा आपका घर नहीं घुसेगा और नहीं स्टोर रूम में घुसेगा और नहीं आपका किचन में घुसेगा। अक्सर क्या होता है, किचन में बहुत सारा सामान रहता है, हम लोग साफ़ सफाई करके रात को हम लोग सोने जाते हैं, तब तक यहाँ पर चूहा देखिए पूरा किचन इधर उधर सामान बिखरा भी देता है और इधर उधर आलू प्याज जो रहता है, सब्जी वगैरह जो भी रहता है, बहुत ही ख़राब कर देता है। तो इस तरह करके दीजिए। सबसे पहले यहाँ पर जो चूहा आता है गैस का अंदर में ही से आता है, तो गैस का अंदर में ही हम डालेंगे। जब भी इधर से आएगा चूहा तो इसका जो गंध है तुरंत अपना रिटर्न चला जाएगा इधर और घुस भी नहीं करेगा चूहा। जिधर जिधर आने का संकेत है उधर उधर आप डालिए, बहुत ही आसानी से आपका घर से बाहर चला जाएगा चूहा, एक भी चूहा नहीं आएगा। देखिए यहाँ पर हम गैस के अंदर डाले हैं। यहाँ पर जैसे ही उसका नाक में क्या होता है, ज़्यादातर उन लोग का किचन में ही खाना पीना ज़्यादा मिलता है। किचन में ही बहुत सारा सामान रखा हुआ रहता है, उन लोग का बहुत सारा यहाँ पर खाने का मिल जाता है, इसीलिए सबसे पहले किचन में ही आता है। तो सबसे पहले किचन में ही दीजिए, आपका जहाँ जहाँ आता है वहाँ वहाँ आप डालिए, इस तरह करके बना करके आप मिश्रण को और डाल दीजिए, एक भी चूहा नहीं रहेगा, चूहा घर से भाग जाएगा और नहीं मरेगा। यहाँ महंगा से महंगा हम लोग दवा खरीद के लाते हैं और चूहा मारने वाला दवा देते हैं, लेकिन चूहा तो मर जाता है, लेकिन बहुत ही परेशानी भी होता है और बहुत ही दिक्कत हो जाता है। उसको साफ़ करने में भी दिक्कत होता है, लगता है कहाँ गंद कर रहा है कहाँ नहीं। तो इस तरह कीजिएगा तो एक भी गंद भी नहीं करेगा, तुरंत घर से बाहर चला जाएगा। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो लाइक शेयर और subscribe ज़रूर कीजिएगा। Soni Home Vlogs चैनल में फिर हम अगले टिप्स मिलते हैं।